बहुत सारे लोग हिंदू धर्म में जो मान्यताएँ हैं, जो कथाएँ हैं, उनकी मजाक उड़ाते हैं। कहते हैं, एक तुम्हारा शिव है, उसकी पत्नी मर जाती है और वो उसको गोद में उठाए उठाए पागलों की तरह इधर उधर घूमता रहता है, शोक मनाता रहता है। दूसरा अवतार हुआ भगवान राम का, उनकी पत्नी को तो रावण उठाकर ले जाता है। एक बात बताओ, जो अपनी पत्नी की रक्षा नहीं कर पा रहा है, वो तुम्हारी रक्षा क्या करेगा? बहुत कमजोर है तुम्हारा भगवान। अब हम आंसर क्या करें? आंसर तो तब करेंगे ना जब हमें पता होगा अपने धर्म के बारे में। और पता कहाँ से होगा? फुर्सत ही नहीं है। पता करिए। भगवान शिव ने ये लीला इसलिए की थी क्योंकि इस पृथ्वी पर बावन शक्तिपीठों की स्थापना करनी थी। माता के प्रत्येक अंग से एक शक्तिपीठ की स्थापना हुई। अगर वो ना होते तो हम माता के डायरेक्टली यानी सामने से दर्शन नहीं कर पाते। वो अपने संपूर्ण रूप में उन शक्तिपीठों के अंदर विराजमान है। अब बात आती है भगवान राम की। उनकी पत्नी को तो रावण हर ले गया था। तो आपको तो पता ही नहीं है कि माता सीता को तो रावण हाथ भी लगाता तो भस्म हो जाता। लेकिन हमारे देवी देवता, हमारे भगवान बताते हैं कि मर्यादा किसे कहते हैं। मर्यादा स्वयं ईश्वर भी नहीं लांघते। मनुष्य जीवन में आने के बाद उन्होंने मनुष्य जीवन की मर्यादा को समझा। उन्होंने पहले ही माता सीता को अग्निदेव के साथ भेज दिया था और जिसको हरण किया था रावण ने, वो माता सीता नहीं, माता सीता की परछाई थी। और क्योंकि वो मर्यादित थे तो रावण का अंत केवल और केवल श्री राम को करना था। यही वरदान था रावण को। इतनी इंपॉर्टेंट चीजें अगर आपको समझ में आती हैं, आप जानते हैं, तो आप हर किसी को जवाब दे सकेंगे कि हमारी देवी देवता जबरदस्ती करने में बिलीव नहीं करते, किसी पर थोपने में बिलीव नहीं करते। उनका बिलीव है सबको समान समझो। हमारे धर्म में पृथ्वी, आकाश, अग्नि, जल, सूर्य, चंद्र, इंसान, स्त्री, पुरुष, बच्चे, गाय, नंदी, बैल, सब की पूजा होती है। यानी सबको महत्व दिया गया है। हमारे धर्म में ये नहीं कहा जाता कि केवल एक ही महत्वपूर्ण है, बाकी सब यूजलेस हैं, किसी की कोई औकात नहीं। हमारे भगवान कहते हैं, मेरे आगे तो मेरा भक्त भी बड़ा है। ऐसा धर्म जो सबको समान समझे, ऐसे परमात्मा जो सबका मान सम्मान करें।
मिलेंगे कहीं और? नहीं मिलेंगे। गर्व से कहो कि हाँ, हम हैं सनातनी। गर्व से कहो। मस्तक पर तिलक धारण करते हैं। सुहागन स्त्रियाँ अपनी मांग में सिंदूर धारण करती हैं। इस समाज को व्यवस्थित बनाने के लिए सब अपना अपना पार्ट अदा करते हैं। आप भी कीजिए, अपने धर्म से जुड़िए। धर्म से जुड़िए, धर्म से जुड़िए। राधे राधे।